इसी बीच आपको इस वक्त की बड़ी खबर बता दें, jln स्टेडियम में पंडाल गिरा। पंडाल के नीचे कुछ लोगों के दबे होने की आशंका फिलहाल जताई जा रही है। दमकल विभाग की इस वक्त दो गाड़ियां मौके पर पहुंची हुई है। jawaharlal nehru stadium के गेट नंबर दो के पास हादसा हुआ। दमकल विभाग की इस वक्त दो गाड़ियां मौके पर मौजूद। दिल्ली से बड़ी खबर आपको इस वक्त हम बता रहे हैं, jln स्टेडियम में पंडाल गिरने की खबर सामने आ रही है। आपको बता दें कि इस वक्त पंडाल के नीचे दबने से आठ लोग घायल बताए जा रहे हैं और इस वक्त ये भी आशंका जताई जा रही है कि कुछ लोग हो सकता है कि पंडाल के नीचे दबे हुए हो। jawaharlal nehru stadium, भारत की राजधानी नई दिल्ली में स्थित स्टेडियम, देखिए लगातार आपको बता रहे हैं कि पंडाल गिरने की खबर फिलहाल मिल रही है। गेट नंबर दो के पास लॉन का निर्माण चल रहा था और ये देखिए तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर, एक्सक्लूसिव तस्वीर आपको फिलहाल हम दिखा रहे हैं। और दमकल विभाग की इस वक्त दो गाड़ियां मौके पर मौजूद है। ये एक्सक्लूसिव तस्वीर आपकी टीवी स्क्रीन पर। कहा जा रहा है कि निर्माण हो रहा था और इसी बीच ये पंडाल यहां पर फिलहाल गिर गया। ये भी खबर है कि कुछ लोग अभी भी यहाँ पर दबे हुए, जिनको निकालने की कोशिश अब की जाएगी। कुछ लोग घायल हो चुके हैं और घायलों का इलाज इस वक्त अस्पताल में चल रहा है। आपको दिखाया जा रहा है कि सामने पुलिस प्रशासन मौके पर मुस्तैद है और इस वक्त प्रशासन पूरी तरह से अलर्ट। फिलहाल दिल्ली से ये लाइव, माफ कीजिएगा, तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। पंडाल के नीचे कुछ लोग इस वक्त दबे हुए हैं। हालांकि एग्जैक्ट आंकड़ा सामने नहीं आ पाया कि कितने लोग फिलहाल दबे हुए हैं, लेकिन दमकल विभाग की दो गाड़ियां इस वक्त मुस्तैद नजर आ रही है। इधर पुलिस प्रशासन भी मौके पर, लेकिन बुरी खबर ये कि आठ लोग घायल, जिनका इस वक्त इलाज चल रहा है अस्पताल में। पंडाल के नीचे दबने से आठ लोग घायल हो गए। स्टेडियम के गेट नंबर दो के पास यह हादसा हुआ है और जैसे ही प्रशासन को इसकी सूचना मिली, प्रशासन की टीम मौके पर पहुंची। गेट नंबर दो के पास लॉन का निर्माण चल रहा था, इस दौरान हादसा हुआ है, पंडाल गिरा और पंडाल गिरने की वजह से आठ लोग घायल बताए जा रहे हैं और ये भी आशंका जताई जा रही है कि इस वक्त कुछ लोग फिलहाल पंडाल के नीचे दबे हुए हैं, जिनको निकालने के लिए जिनका रेस्क्यू अब किया जाएगा और टीम फिलहाल यहां पर पहुंच चुकी है। दमकल विभाग की दो गाड़ियां इस वक्त यहां पर फिलहाल पहुंची हुई है। सामने आपको पुलिस की अब गाड़ी भी नजर आ रही है, एम्बुलेंस भी इस वक्त वहां पर मुस्तैद और आसपास के लोग भी इस वक्त लगातार मदद करने के लिए फिलहाल पहुंच रहे हैं। प्रशासन भी पूरी तरह से यहाँ पर अलर्ट, लेकिन jln स्टेडियम के गेट नंबर दो के पास हादसे की खबर मिल रही है और गेट नंबर दो के पास लॉन का निर्माण चूंकि चल रहा था, इसी बीच खबर सामने आई कि पंडाल गिरा और पंडाल गिरने की वजह से आठ लोग बताए जा रहे हैं जो कि इस वक्त घायल हैं। इनका इलाज अस्पताल में चल रहा है, लेकिन कुछ लोगों के दबे होने की आशंका फिलहाल अभी भी जताई जा रही है। स्टेडियम के गेट नंबर दो के पास हादसा हादसे की खबर इस वक्त मिल रही है और ये भी आपको बता दें कि प्रशासन फिलहाल पूरी तरह से मुस्तैद है। तस्वीरें आपको लगातार हम दिखा रहे हैं। सुरेश इस वक्त लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुरेश, क्या अपडेट है इस पूरे मामले को लेकर?
jawaharlal nehru stadium के अंदर ये स्ट्रक्चर जो था वो अचानक भरभरा के गिर पड़ा और ये यहाँ पे कोई प्रोग्राम की तैयारी की जाती थी जिसके अंदर ये स्ट्रक्चर तैयार किया जाता, पंडाल तैयार किया जाता और इसके अंदर पता चला कि पता चला इसमें दो लोग थे अंदर, उनको सुरक्षित बाहर निकाला गया है। हालांकि पुलिस और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां मौके पर पहुंची हुई है और वहां बचाव राहत कार्य फिलहाल चल रहा है। जी
सुरेश, कुछ लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है, क्या साफ हो पाया कितने लोग हो सकते हैं कि अंदर दबे हुए हो?
देखिए, बड़ा स्ट्रक्चर था वहां पे jawaharlal nehru stadium के, जैसा कि उसमें दिखाई दे रहा है, उसमें जो तस्वीर में साफ साफ देखा जा सकता है। और फायर चीफ जो है अतुल गर्ग, उनका कहना है कि इसके अंदर दो लोग जो थे फंसे हुए थे, जिनको सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया और फिलहाल अभी इसके अंदर कोई नहीं, हालांकि सर्च अभियान चल रहा है फायर का। जी
पंडाल के नीचे दबने से आठ लोग जो घायल बताए जा रहे हैं उनका इलाज अस्पताल में चल रहा है।
जी जी बिल्कुल उनको
सुरेश जी,
जी बिल्कुल उनको अस्पताल ले जाया गया है और फिलहाल अभी हालत जो सबकी ठीक बताई जा रही है, खतरे से बाहर बताई जा रही है।
हादसा कितने बजे के करीब हुआ और अभी कौन कौन सी टीमें फिलहाल वहां पर तैनात नजर आ रही है सुरेश?
देखिए, दमकल विभाग के जो चीफ हैं अतुल गर्ग, उनके मुताबिक अभी उनको कॉल मिली थी सुबह मॉर्निंग में, उसके बाद वहां तक सब लोग पहुंचे थे। फिलहाल पुलिस पहुंच चुकी है, दमकल विभाग की गाड़ियां पहुंच चुकी है और देखा था कि स्ट्रक्चर बहुत बड़ा, काफी बड़ा स्ट्रक्चर था, जिसको हटाने का काम जो है अभी किया जा रहा है।
अच्छा, टीम अभी लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में इस वक्त जुटी हुई है सुरेश, और पंडाल के पास निर्माण फिलहाल चल रहा था, उसी दौरान ये बड़ा हादसा फिलहाल यहाँ पर हुआ है। इसको लेकर जांच भी अब होगी सुरेश?
जी बिल्कुल, अभी फिलहाल तो पुलिस और दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पर हैं और वहां बचाव जो देख सकते हैं तस्वीरों के अंदर कितना बड़ा स्ट्रक्चर था, जो खासकर उसमें लोहे लगे हुए थे, वह काम चल रहा था। अभी फिलहाल इन सबको हटाया जाएगा, उसके बाद इसमें जांच की आखिर किस किस वजह से हादसा हुआ। ये हादसा अभी हो गया, निर्माण वहां चल रहा था, लेकिन अगर भाई दौरान होता तो शायद हो सकती बड़ी कैजुअलिटी हो सकती थी। तो फिलहाल जांच का विषय है, पुलिस की जांच जो है जरूर करेगी, खुद इसकी अथॉरिटी जो है वो इसकी जांच भी करेगी।
ठीक है, लौट रहे हैं आपके पास। देखिए लगातार दो तस्वीरें इस वक्त आपकी टीवी स्क्रीन पर है। दिल्ली में पंडाल गिरा, राहत बचाव कार्य लगातार जारी। आपको पुलिस की टीम इस वक्त सामने नजर आ रही है और दिल्ली पुलिस ने भी इस हादसे को लेकर फिलहाल जानकारी दी है। सभी लोगों को निकाल लिया गया है, लेकिन कुछ लोग जो घायल हो चुके हैं उनका इलाज इस वक्त अस्पताल में चल रहा है। सभी को बाहर निकाला गया दिल्ली पुलिस की तरफ से। देखिए अब बात ही कही जा रही है और अब इस पूरे मामले को लेकर जांच पड़ताल भी होगी और दिल्ली पुलिस की भी टिप्पणी सामने आई, किसी के हताहत होने की फिलहाल खबर सामने नहीं आई है। सुरेश लगातार हमारे साथ फिलहाल बने हुए हैं। सुरेश, हादसे पर दिल्ली पुलिस का स्टेटमेंट भी सामने आ गया। एक तो सभी लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है और गनीमत ये रही कि किसी के हताहत होने की सूचना नहीं।
तो अब जो पता चलेगा वो वहीं पता चलेगा। बाकी कुछ गाड़ियां हमारी छोड़ के आई हैं पेशेंट।
तो उनसे बात करते हैं जी। तो कुछ अभी कुछ घायलों को निकाला आप लोगों ने?
हाँ, हमारी कुछ गाड़ियां निकाली हैं, हमारी कुछ गाड़ियां अभी नहीं आई हैं।
अच्छा,
जो कॉल मिलती जा रही है वैसे वैसे गाड़ियां आ रही हैं। बाकी जिन गाड़ियों पे पहले कॉल आ गई वो पेशेंट छोड़ के ड्रॉप करके वापस दोबारा आ चुकी हैं।
कुल कितने लोग ले गए सर?
वो अभी नहीं बता सकते सर हम। अभी कौन सी गाड़ी कितने पेशेंट ले गई है ये तो सब बाद में है।
कहाँ कहाँ ले जा रहे हैं?
ये नियर बाई हॉस्पिटल।
अच्छा, जो आसपास हॉस्पिटल है।
हाँ, हाँ।
एम्स सफदरजंग वगैरह। अच्छा, तो ये है इस
तो बिल्कुल देखिए ये एम्बुलेंस।
देखिए, लगातार आपको बता दें कि अभी तक एग्जैक्ट आंकड़ा सामने नहीं आ पाया कि कितने लोगों का रेस्क्यू हुआ है, लेकिन फिलहाल दिल्ली पुलिस का स्टेटमेंट इस वक्त सामने आ चुका है कि एक तो किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई है और दूसरी बड़ी बात सभी को बाहर निकाला गया।
मेरा नाम है एम। कुछ गाड़ी हमारी निकाल के ले गई है ना पेशेंट, जो पेशेंट मिले हैं कुछ एक दो गाड़ियां हैं उधर खड़ी हैं वो लेके गई हैं, कुछ गाड़ियां हमारी अंदर हैं, कुछ अभी हॉस्पिटल में है जो पेशेंट ड्रॉप करने गई हैं।
अच्छा,
ये हमें नहीं मालूम कितने लोगों के घायल है कितने हैं, पर गाड़ियां जो आपके सामने जितनी दिखाई दे रही हैं कुछ ये हैं, कुछ रास्ते में आ रही हैं, कुछ हॉस्पिटल ड्रॉप करने गई हैं, कुछ अंदर हैं।
कितनी गाड़ी कितनी आ चुकी हैं आप लोगों की अब तक? ठीक है, thank you.
तो हालांकि आंकड़ा अभी तक सामने नहीं आ पाया कि कितने लोगों का रेस्क्यू हो चुका है, लेकिन एक खबर आपको बता रहे हैं और गनीमत ये रही कि किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई। फिलहाल दिल्ली के jawaharlal nehru stadium में अब बड़ा हादसा हुआ। यहाँ पर एक पंडाल गिरा जिसमें कई लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही थी और फायर ब्रिगेड की गाड़ियां भी मौके पर पहुंची। दो गाड़ियां यहाँ पर मौके पर पहुंची और पुलिस की टीम भी मौके पर पहुंची। पंडाल स्टेडियम के गेट नंबर दो के एंट्री पॉइंट पर बना हुआ है। इस हादसे में आठ लोगों की अब तक घायल होने की खबर सामने आ रही थी, लेकिन अब दिल्ली पुलिस का कहना है कि सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया है। एग्जैक्ट आंकड़ा सामने नहीं आया कि कितने लोग घायल हैं और कितने लोगों का रेस्क्यू किया गया, लेकिन लगातार आपको फिलहाल हम बता रहे हैं कि अभी अस्पताल में उनका इलाज चल रहा है। जो पास में अस्पताल है वहां उनको भर्ती करवाया गया और इस वक्त उनका इलाज वहां पर चल रहा है। इस हादसे पर डी सी पी ने भी कहा कि पंडाल में दबे लोगों को बाहर निकाला जा रहा है, लेकिन अब फिलहाल ये रेस्क्यू ऑपरेशन पूरा हो चुका है, सभी लोगों को बाहर निकाल लिया गया है, सुरक्षित सभी लोग बाहर निकले हैं, लेकिन जो घायल हो चुके हैं उनका उनका पास के अस्पताल में इस वक्त इलाज चल रहा है। राहत बचाव कार्य देखिए यहाँ पर चलाया गया। जैसे ही पुलिस प्रशासन को सूचना मिली, पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और फायर ब्रिगेड की टीम भी यहाँ पर मौके पर पहुंची। फायर ब्रिगेड की दो गाड़ियां मौके पर पहुंची थी, एम्बुलेंस भी यहाँ पर पहुंची हुई है। लेकिन आप इन तस्वीरों को देख सकते हैं कि jln स्टेडियम में कितना बड़ा हादसा हुआ, बहुत बड़ा पंडाल और ये पंडाल गिरा। दरअसल यहाँ पर निर्माण कार्य चल रहा था जिस दौरान इस पंडाल की गिरने की सूचना फिलहाल आई है। और सबसे बड़ी बात कि ये एक बहुत बड़ा हादसा हो सकता था। कुछ लोग घायल हुए हैं, लेकिन उनका इस वक्त समय रहते रेस्क्यू किया गया और अब फिलहाल उनका इलाज चल रहा है अस्पताल में। कुछ तस्वीरें आपको लगातार हम दिखा रहे हैं जिसमें आप देख सकते हैं कि ये पंडाल गिरा है और दूसरी बड़ी बात कि इस वक्त प्रशासन भी पूरी तरह से यहाँ पर मुस्तैद नजर आ रहा है। jawaharlal nehru stadium से हादसे की खबर सामने आई है और अब दिल्ली पुलिस ने भी इस हादसे को लेकर जानकारी दे दी है। दिल्ली पुलिस का स्टेटमेंट भी सामने आ चुका है, सभी को बाहर निकाला गया है, किसी के हताहत होने की खबर सामने नहीं आई। लेकिन सबसे बड़ी बात कि कैसे पंडाल गिरा, आखिर इंतजाम क्या किए जा रहे थे। तीसरी बड़ी बात कि निर्माण कार्य जो चल रहा था, क्या उसमें किस तरह की लापरवाही बरती गई जो इतना बड़ा पंडाल अचानक से गिर गया। अब इस पूरे मामले को लेकर जांच तो होगी और जांच के बाद ही सामने आ पाएगा कि आखिर क्या ये लापरवाही थी और अगर लापरवाही थी तो किसकी लापरवाही थी और इसके पीछे कौन था। अब इसको लेकर जांच तो होगी, लेकिन इस वक्त ये अपडेट तस्वीरों के साथ आपकी टीवी स्क्रीन पर है। हादसे पर दिल्ली पुलिस लगातार नजर बनाए हुए है और मौके पर इस वक्त पुलिस की टीम भी मौजूद नजर आ रही है। यहाँ पर एम्बुलेंस भी इस वक्त तैनात है और सबसे बड़ी बात की फायर ब्रिगेड की दो गाड़ियां भी इस वक्त मौके पर पहुंची जैसे ही सूचना मिली। आठ लोग बताए जा रहे थे पहले कि आठ लोग घायल हुए हैं, लेकिन अभी जब आपने कुछ देर पहले दिल्ली पुलिस का स्टेटमेंट सुना तो उनकी तरफ से ये कहा गया कि रेस्क्यू किया गया और सभी लोगों को रेस्क्यू किया गया है, लेकिन अभी तक ये नहीं बताया जा सकता कि कितने लोग थे जिनको फिलहाल रेस्क्यू किया गया है। इस वक्त तस्वीरें आपको लगातार हम दिखा रहे हैं jln स्टेडियम दिल्ली से, और दिल्ली के jawaharlal nehru stadium में पंडाल जैसे ही गिरा चारों तरफ अफरा तफरी मच गई, जोर की आवाज आई, आसपास के लोग भी हैरान हो गए और उसके बाद जैसे ही लोगों ने देखा कि बड़ा सा पंडाल भरभराकर अचानक से गिर गया तो तुरंत प्रशासन को सूचना दी और प्रशासन मुस्तैदी के साथ पहुंचा और तुरंत रेस्क्यू ऑपरेशन यहां पर चलाया गया। और रेस्क्यू ऑपरेशन जल्दी चलाया गया तो जाहिर तौर पर जो लोग थे उनको बाहर निकाला गया और इस वक्त उनको अस्पताल भेजा गया है। पास में ही अस्पताल है, वहां पर इस वक्त उनका इलाज चल रहा है। ये तमाम तस्वीरें इस वक्त bharat 24 सबसे पहले आप तक पहुंचा रहा है jawaharlal nehru stadium की तस्वीरें। लेकिन सवाल कई खड़े होते हैं, क्या लापरवाही, आखिर किस तरह के इंतजाम, निर्माण कार्य चल रहा था तो किसी तरह की अनियमितता बरती जा रही थी। इन तमाम सवालों को लेकर अब जांच होगी और जांच के आदेश यहाँ पर फिलहाल दिए जाएंगे। लेकिन इस वक्त ये तस्वीरें सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है क्योंकि jawaharlal nehru stadium में पंडाल जैसे ही गिरा तो चारों तरफ अफरा तफरी मच गई, सभी लोग हैरान हो गए कि इतना बड़ा पंडाल अचानक से कैसे गिर गया। लेकिन अब आपको बता दें कि यहाँ पर फिलहाल जो लोग हैं वो अस्पताल में भर्ती हैं।
आज से आध घंटा पौन घंटा पहले की बात है, टाइम फिक्स नहीं था क्योंकि मैं यहाँ पे ये प्रोग्राम चला था फंक्शन के लिए, तो ये किसी तरीके से कोई खंभा ढह गया है। खंभा ढहने के बाद में सर जो कुछ था तो मतलब इसमें लेबर काम कर रही थी, अब कुछ लोग इसमें दबे हुए, कुछ लोग निकाल दिए।
अच्छा,
अभी अब काम चल रहा है, निकाल रहे हैं हम लोग, निकालने में लगे हुए।
अभी और भी लोग फंसे हुए हैं?
नहीं, शायद मुश्किल अब तो।
आपको बता दें कि प्रशासन जो है वो पूरी तरह से मुस्तैद नजर आ रहा है। एक एक करके आपने इससे पहले देखा दिल्ली पुलिस की टीम यहां पर पहुंची, एम्बुलेंस यहां पर पहुंची और ये भी आपको बता दें कि रेस्क्यू ऑपरेशन यहां पर चलाया गया। आ, लगातार यहां पर देखिए कोशिश की जा रही है दिल्ली में जो पंडाल गिरा है jln स्टेडियम में, इसको लेकर के आप देख सकते हैं कि प्रशासन अपने दल बल के साथ लगातार यहां पर पहुंच रहा है। राहत बचाव कार्य की जानकारी मिल रही है और राहत बचाव कार्य लगातार जारी है। सुरेश इस वक्त लगातार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुरेश, इस पूरे मामले को लेकर कोई नया अपडेट?
देखिए, बड़ा हादसा हुआ है। jawaharlal nehru stadium का जो गेट नंबर दो है वहां पर पंडाल तैयार किया जा रहा था और तैयार करने से पहले ही पंडाल जो गिर पड़ा है। हालांकि इसकी जांच की जाए कि आखिर पंडाल गिरा तो गिरा किस तरीके से, ना कोई हवा चली ना कुछ ऐसा हुआ, आपदा हुई जिसकी वजह से पंडाल गिर पड़ा। हालांकि जांच का विषय, लेकिन अभी तक जो इनिशियल जानकारी मिली है इसमें दो लोग जो थे जो इंजर्ड हुए हैं, हल्का सा उनको मामूली चोट आई है। बाकी बचाव का और राहत कार्य भी चल रहा है। पंडाल काफी बड़ा था, उसको देखा जा रहा है कि अभी इसमें और कितने लोग दबे हो सकते हैं। फिलहाल अभी दमकल विभाग की गाड़ियां मौके पहुंची हुई है, और दिल्ली पुलिस की टीम वहां पहुंची हुई है और लगातार इसके अंदर पंडाल का जो गिरा हुआ हिस्सा है उसको हटाने का काम जो है किया जा रहा है। जी
सुरेश, क्या अभी भी कुछ लोगों के दबे होने की आशंका जताई जा रही है या फिर सभी के सभी लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है? क्योंकि कुछ देर पहले हम सुन रहे थे, अब ये कहा जा रहा था कि सभी लोगों का रेस्क्यू हो चुका है।
जी देखिए, बड़ा पंडाल है, काफी बड़ा है, जैसे कि तस्वीर में देखा जा सकता है। और फिलहाल तुलकर उनका कहना कि अभी फिलहाल कहना कुछ भी मुश्किल है, अभी फिलहाल उसको हटाया जा रहा है। अभी फिलहाल उन्होंने इतना तो कहते हैं कि दो लोग जो इनिशियल अंदर से निकाले जा चुके जो सुरक्षित थे उनको हालांकि हॉस्पिटल भेजा गया है। अभी उसमें और कितने लोग हैं फिलहाल इसकी अभी पूरी उसकी जांच की जा रही है। जी।
सुरेश, लौट रहे हैं आपके पास। देखिए इस वक्त दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर है और इन दो तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि कितना बड़ा ये हादसा है। हालांकि एग्जैक्ट आंकड़ा भी सामने नहीं आ पा रहा। पहले जानकारी मिल रही थी कि आठ लोग घायल हो चुके हैं, लेकिन सुरेश जो हमारे संवाददाता लगातार वहां पर फिलहाल बने हुए हैं, उनकी तरफ से कहा जा रहा है कि दो लोगों का रेस्क्यू अभी तक किया जा चुका है, जिनको पास के अस्पताल में फिलहाल भेजा गया। लेकिन इन दो तस्वीरों से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि पंडाल का निर्माण यहाँ पर हो रहा था, निर्माण कार्य चल रहा था और इसी बीच अचानक से ये पंडाल गिर गया। कई सवाल यहाँ पर खड़े होते हैं, किस तरह से लापरवाही यहां पर बरती गई या फिर इसके पीछे कोई अनियमितता बरती गई है। राहत बचाव कार्य इस वक्त लगातार जारी है। आपने देखा कि दिल्ली पुलिस की टीम इस वक्त यहां पर मौजूद है और इसके अलावा एम्बुलेंस भी यहां पर। लेकिन सबसे बड़ी बात कि अभी तक ये जो आंकड़ा है वो साफ नहीं हो पाया कि अगर इस पंडाल के नीचे लोग दबे हुए हैं तो कितने लोग इस वक्त दबे हुए हैं, क्योंकि लगातार आप देख सकते हैं कि अब जैसी सूचना पुलिस प्रशासन को मिली तो तुरंत टीम यहां पर फिलहाल पहुंची हुई है। रेस्क्यू ऑपरेशन इस वक्त लगातार चलाया जा रहा है। इस वक्त दो तस्वीरें आपकी टीवी स्क्रीन पर आपको दिखा रहे हैं। ये वो पंडाल आपकी टीवी स्क्रीन पर जो कि इस वक्त आप देख सकते हैं कि गिरा, और दूसरे नंबर पर आप तस्वीर देख सकते हैं जहां पर राहत बचाव कार्य इस वक्त लगातार जारी है और पल पल की जानकारी आप तक इस खबर को लेकर हम फिलहाल पहुंचाएंगे।